बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज में भी हम देखते हैं वर्क प्रेशर की वजह से people tend to commit suicide या वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। अपने फैमिलीज के साथ बैठो, उनके साथ इंटरेक्ट करो, अपनी फ्रेंड्स के साथ बातचीत करो। सिर्फ और सिर्फ पढ़ते रहोगे, थोड़े टाइम में फ्रस्ट्रेट हो जाओगे तो उससे आपकी हेल्थ इफेक्ट होने लग जाएगी। अभी जो आपके अगले दो महीने हैं वो इतने क्रूशियल हैं कि अगले दो महीने का प्लानर आपके पास ऑलरेडी बना हुआ होना चाहिए। आपके जीवन में कोई एक व्यक्ति ऐसा जरूर होना चाहिए जिससे आप खुलकर अपने दिल की बातें शेयर कर सको। Hello everyone, a very warm welcome to today's session. I hope all of you are doing absolutely fine and ready to begin with the interesting session जहां हम डिस्कस करेंगे how to handle work pressure. हम लोगों ने रिसेंटली न्यूज में देखा कि अभी कुछ दिन पहले ही जो 2017 नीट के टॉपर थे, ही committed suicide. And likewise बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज में भी हम देखते हैं वर्क प्रेशर की वजह से people tend to commit suicide या वो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो आज के सेशन में हम यही डिस्कस करने वाले हैं कि आपको आपका वर्क प्रेशर कैसे बैलेंस करना चाहिए। ये बेनिफिट, ये वीडियो का बेनिफिट आप सभी को भी मिलेगा, इस सेशन से आप लोगों को भी सीखने को मिलेगा, क्योंकि अब आपका CLAT का, एलेट का एग्जाम पास आ रहा है, समय कम होता जा रहा है, दो महीने का ही समय आप लोगों के पास बचा है लगभग। तो इस समय में कैसे आपको वर्क प्रेशर को मेंटेन करना चाहिए, आपका वर्क लाइफ बैलेंस आपको कैसे मेंटेन करना चाहिए, किन फैक्टर्स का आपको ध्यान रखना चाहिए which will definitely help you in improving your efficiency. At the same time आप अपनी health, mental health, physical health को भी मेंटेन कर सकते हो। ठीक है जी, शुरू करते हैं आज के सेशन के साथ। सबसे पहले set boundaries for healthy lifestyles. देखो, हम लोग अलग-अलग टाइम फ्रेम में बच्चे होते हैं, हमारा कुछ और गोल होता है। हम क्लास ट्वेल्थ में हैं, we will have different goals. When we will be in college we will have different goals. But हमेशा गोल्स के लिए काम करते करते जो बाकी हमारे फैक्टर्स हैं लाइफ के जो कि इक्वली इंपॉर्टेंट हैं, हमें उन्हें इग्नोर नहीं करना चाहिए। If you are studying, जैसे कि आप लोग CLAT के या एलेट के एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो तो ठीक है, बहुत अच्छी चीज़ है, आपने अपना गोल सेट किया है, बट उसके साथ ही आपको बाउंड्रीज सेट करनी होंगी कि इतना टाइम मुझे पढ़ाई में लगाना है, इतना टाइम मुझे सोशलाइज करने में लगाना है। सोशलाइज का मतलब ये नहीं है कि इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, ये सोशलाइजिंग नहीं है सिर्फ। अपने फैमिलीज के साथ बैठो, उनके साथ इंटरेक्ट करो, अपने फ्रेंड्स के साथ बातचीत करो, उस सोशलाइज के बारे में, सोशलाइज करने के बारे में मैं बात कर रही हूँ। उसके अलावा पढ़ो, सोशलाइज करो और अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखो। और हेल्थ का मतलब ये नहीं है सिर्फ mental health, it includes physical health also. So you have to balance both the things. पढ़ना भी है, सोशलाइज भी करना है और अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना है और अच्छे से हेल्दी बाउंड्रीज ड्रॉ करनी है इस कॉन्सेप्ट में, ताकि आप लोग एक अच्छा सा बैलेंस मेंटेन कर सको। क्योंकि देखो, अगर सिर्फ और सिर्फ हेल्थ पे ध्यान देते रहोगे, पढ़ाई नहीं करोगे तो स्ट्रेस हो जाएगा। अगर सिर्फ और सिर्फ पढ़ते रहोगे, थोड़े टाइम में फ्रस्ट्रेट हो जाओगे तो उससे आपकी हेल्थ इफेक्ट होने लग जाएगी। तो इस तरीके से ये जितने भी फैक्टर्स हैं ना, इंटर रिलेटेड हैं, बट आपको इन सभी के लिए एक हेल्दी बाउंड्रीज जो हैं वो जरूर ड्रॉ करनी पड़ेंगी।
इसके बाद नेक्स्ट है manage your time. Time management is very important, चाहे हम पेपर की बात करें या हमारे इन जनरल लाइफ की बात करें। अभी मैंने आपको बताया कि आपको अपने दिन का कुछ टाइम सोशलाइज करने में लगाना चाहिए, कुछ टाइम आपकी हेल्थ पे, अ, जो है आपको वो करना चाहिए, इसमें प्रोवाइड करना चाहिए, कुछ टाइम आपको आपकी स्टडीज के लिए भी, अ, डिवोट करना चाहिए। तो यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। अब ये नहीं है टाइम मैनेजमेंट का मतलब मैं हर रोज सुबह उठ के प्लान करूं, सोचूं क्या करूं। अभी जो आपके अगले दो महीने हैं वो इतने क्रूशियल हैं कि अगले दो महीने का प्लानर आपके पास ऑलरेडी बना हुआ होना चाहिए। It will definitely help you. आप आगे का जो है कल की इमेज, दस मही-, दस दिन बाद की इमेज, एक महीने बाद की इमेज आप क्लियरली देख पाओगे that where I will be standing. Physically मैंने या अपने मेंटल लेवल के हेल्थ पर मैंने अपने आप को इतना इंप्रूव करना है, सिलेबस मुझे इतना, अ, इंप्रूव करना है। तो ऐसे अलग-अलग एस्पेक्ट्स को आपको डील करते हुए आपका टाइम मैनेजमेंट डेली बेसिस पे भी करना चाहिए और लॉन्ग टर्म आपके जो गोल्स हैं वो भी ऐसे ही सेट करने चाहिए। Now next after this is ask for help. देखो आजकल की जनरेशन में ये बहुत बड़ी दिक्कत है, है ना? किसी से हेल्प मांगते हुए बड़ी उनको शर्म आती है कि भाई हम नीचे हो जाएंगे किसी से, हम छोटे हो जाएंगे। नहीं, देखो asking for help, I am not saying you, you go and ask for help from a stranger. You have family. That is why we think, that is why I am emphasizing on the need of socializing. Be it your friends, be it your family, be it your parents or your siblings, you should have someone in your closer circle whom you can trust, जिससे आप अपने दिल की, अ, हर बात शेयर कर सको। अगर आपको किसी भी तरीके का कोई स्ट्रेस है, आपको किसी भी तरीके की लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम है, चाहे आपके प्रोफेशनल फ्रंट पर है, चाहे आपके पर्सनल फ्रंट पर है, आपको आपके जीवन में कोई एक व्यक्ति ऐसा जरूर होना चाहिए जिससे आप खुलकर अपने दिल की बातें शेयर कर सको। उससे क्या है, आप मेंटली स्ट्रेस नहीं होते। अदरवाइज आप सब कुछ अपने ही मन में पाइल अप करते रहोगे, अपने ही मन में सारी मतलब वह खिचड़ी पकाते रहोगे, तो अंत में वो फिर एकदम बम फटता है। तो बम फटने से बचाने के लिए धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी गैस लीक करते रहना चाहिए। मतलब जहां कहीं पर भी थोड़ा सा प्रेशर बिल्टअप हो रहा है उसको शेयर कर लो किसी के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लो, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कर लो, whomsoever you are comfortable with. हो सकता है वो आपका वर्क प्लेस पे कोई कलीग हो। तो आप जब तक शेयर नहीं करोगे, अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस नहीं करोगे, आप सोल्यूशन कैसे ढूंढोगे? तो always there is no shame in asking for help. If you think you are facing any kind of trouble, you can ask और you should ask for help from your family और फ्रेंड्स। ठीक है जी। Next is practice relaxation techniques. जैसे कि मैंने बताया मेंटल हेल्थ बहुत जरूरी है, बहुत अंडर एस्टिमेटेड है। अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग समझते हैं कि मेंटल हेल्थ का क्या इशू हो सकता है, बट हम रिसेंटली न्यूज में या अलग-अलग रिसर्च रिपोर्ट्स में देख रहे हैं कि जितना कंसर्निंग हमारे फिजिकल हेल्थ प्रॉब्लम्स है, उससे ही ज्यादा कंसर्निंग है हमारी mental health problems. Physical problems जो हैं, फिजिकल हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स प्रोमिनेंट हैं, सबको दिखती हैं, सबको नजर आता है कि ये इशू है, बट मेंटल हेल्थ को हम रिकॉग्नाइज नहीं करते या उसकी जो जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स हैं उनको रिकॉग्नाइज नहीं करते। सबसे पहले तो उनको रिकॉग्नाइज करना बहुत ज़रूरी है कि वर्क का स्ट्रेस होता है, पढ़ाई का भी स्ट्रेस होता है, multiple types of situations are there जिसकी वजह से हम एट टाइम स्ट्रेस्ड फील करते हैं। उसको दूर करने के लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस, मेडिटेशन, माइंडफुलनेस, यानी कि हो सकता है खुद you should spend some time of the day with yourself. With yourself का क्या मतलब है? मेडिटेशन करो, go for a long walk, ठीक है। विद योर सेल्फ का मतलब ये नहीं है कि नेटफ्लिक्स चला के मूवी देखने लग जाओ, ये करने लग जाओ। हाँ, कभी-कभी आप वो भी कर सकते हो, बट अपने दिमाग को, अपने मन को शांति करना, शांत करना या उसमें स्थिरता लाना वो बहुत जरूरी है, ठीक है। अब इसके बाद next we have be resilient. Resilient का क्या मतलब है कि सपोज आपने कुछ गोल सेट किए अपने लिए, आपने ये सोचा था कि मुझे एक महीने बाद इतना सिलेबस मेरा कंप्लीट हो जाना चाहिए। बहुत सारे बच्चों ने टाइमलाइन सेट की होंगी, टाइम टेबल भी बनाया होगा, बट कई बार बिकॉज ऑफ सम फैक्टर्स, कई बार आप की मोटिवेशन कम हो जाती है धीरे धीरे, कई बार हेल्थ फैक्टर्स की वजह से और ड्यू टू मल्टीपल फैक्टर्स जैसा आप चाहते हो आपको वैसा डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिलता। तो रेजिलिएंट होने का मतलब है कि जो भी चीज आपके हाथ में है, जो भी प्रेजेंट सिचुएशन है, even though it is not according to your convenience or according to your desired achievements or desired goals, you should not dishearten yourself. आपको ये देखना चाहिए करंट सिचुएशन ये है, मेरे पास प्रेजेंट रिसोर्सेज ये हैं, रिसोर्सेज में आपका टाइम भी है, रिसोर्सेज में आपके बुक्स भी है, रिसोर्सेज में आपके लेक्चर्स भी हैं, रिसोर्सेज में आपके फैकल्टीज के साथ जो आपका कॉन्टैक्ट है, तो जितने भी रिसोर्सेज हैं और जो प्रॉब्लम है उन दोनों को मर्ज करके देखो कि मैं अपने रिसोर्सेज से करंट प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकता हूँ। तो ये रेजिलियंस आपको सिर्फ, मैं ये नहीं कहती आज इस पेपर के लिए यूज करनी चाहिए, ये रेजिलियंस आपकी लाइफ के हर फ्रंट पे आपके अंदर प्रेजेंट होनी चाहिए, चाहे वो आपके प्रोफेशनल रिलेशंस में है, चाहे वो आपके पर्सनल मैटर्स में है। रेजिलिएंट होना बहुत ज़रूरी है। ये नहीं है कि मेरे हिसाब से मुझे रिजल्ट नहीं मिला मैं रोने बैठ जाऊं, it it will not yield any result. What you should do immediately, अगर आपने कुछ सोचा वो नहीं मिला, देखो आगे मैं और क्या कर सकता हूँ, वहां बैठ के रोने में और टाइम बर्बाद होगा और स्ट्रेस बनेगा। So better plan for future. और हमेशा you should always have a second option to fall back on, ठीक है। It gives you some kind of confidence और it gives you some kind of you know relaxation कि चलो if this does not go well I will go for this route, ठीक है। So that is why each and every one of us should be resilient. That will definitely help in achieving the desired goals. Don't ignore your thoughts. आपके माइंड में कोई भी थॉट्स हो रहे हैं, आ रहे हैं, चाहे पॉजिटिव हैं या नेगेटिव हैं, कुछ भी कंसर्निंग है, कुछ भी स्ट्रेसिंग है, Ask for help, जैसे मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। You should always discuss your thoughts with someone in the family. और you can do one more thing, बहुत सारे लोग लिखते हैं अपने थॉट्स को। लिखने से भी क्या है, आपके दिमाग में जो वो खिचड़ी पक रही थी वो सारी पेपर पर आ जाती है। You feel much more calm, you feel much more calm and composed. So you can try that, either talk to your family और friends, और you can write it down on a page, you will feel very light. Then after that stay positive. Positive रहना बहुत जरूरी है भाई। हर चीज में हमेशा यूं सोचें अरे यार ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा, अरे आउटलुक से ही सारी चीजों का डिफरेंस क्रिएट होता है। ये सोचो चलो ऐसा मैं सोच रही हूँ, मैं ऐसा चाहती हूँ कि मैं ऐसा करूँ, बट अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं वैसा कर लूंगी। I will always have a second option to fall back on. You have to stay positive. Positive रहोगे मेंटल हेल्थ सही रहेगी, फिजिकल हेल्थ सही रहेगी, एफिशिएंसी बढ़ेगी, आपके आउटलुक से ही सारी चीजों में इंपैक्ट क्रिएट होता है। आपकी फिजिकल लाइफ में, फिजिकल हेल्थ में, मेंटल हेल्थ में, पर्सनल रिलेशंस में, प्रोफेशनल रिलेशंस में। You have to stay positive. Positive के लिए अगेन इंटरेक्शन, सोशलाइज करना, इंस्टाग्राम वाला सोशलाइज नहीं, फैमिली फ्रेंड्स के साथ सोशलाइज करना, ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। सो आई होप आज का जो ये सेशन है जिसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स डिस्कस किए, आई होप अगर आप में से कोई बच्चा लो फील कर रहा है या कुछ भी स्ट्रेस्ड फील कर रहा है बिकॉज ऑफ द एग्जामिनेशन, ये जो पॉइंटर्स हैं प्लीज इनको अपनी लाइफ में फॉलो करो। सिर्फ ये नहीं कि पेपर तक फॉलो करो, उसके बाद भी इन जनरल भी they will create a deep impact in your life, ठीक है जी। So that's all about today's session. If you have any concerns, if you are facing any troubles, अगर कुछ भी कंसर्निंग है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, अपने थॉट्स या अपने आइडिया शेयर कर, करना चाहते हैं, you can definitely mention in the comment section and we will get back to you. So that's all about today's session. Uh, I hope all of you must have gathered something positive from this session. So that's, uh, that's it about this session. See you all in the next session. Till then, bye bye. Take care.